इंटरनेट में बहुत ही तेज़ी से ये वीडियो वायरल हो रहा है दोस्तों। बालों को बहुत ही ज़्यादा लंबा, काला घना करने का दोस्तों, उलझे हुए ख़ास तौर पे बेजान जो बाल हो जाते हैं, बिल्कुल बेजान नहीं होता है। बहुत सारा डीआईवाई ट्राई करते हैं लेकिन बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता है। तो दोस्तों आज का ये डीआईवाई ज़रूर ट्राई करेगा, बहुत ही इफ़ेक्टिव है, बिल्कुल मैजिकल सीरम के जैसा आपके बालों पर ये काम करेगा। बिल्कुल होममेड है, बिना किसी मिलावट के है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत फ़र्क पड़ेगा। आपको लेना है फ्रेंड्स चाय का पत्ती। चाय का पत्ती का पता है कि आपको क्या उपयोग होता है। और चाय पीने के अलावा शायद ना पता हो, चाय पीने के अलावा दोस्तों इसके जो फ़ायदे हैं अनगिनत है हमारे बालों के लिए। बालों को बेहद काला, लंबा, घना और मुलायम करता है। और ख़ास तौर पे अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद हो रहे होते हैं तो सफ़ेद हो रहे बालों को भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनाता है दोस्तों। हमारे बालों को काला भी करता है और साथ के साथ ही अगर आपके बेजान बाल हैं, बेरुखे हैं, टैंगल जो बाल हो जाते हैं वैसे है, दो मुखी बाल हो चुके हैं, तो दोस्तों उसको भी सही करता है, बालों में नेचुरल कलर ऐड करता है। अक्सर अगर आप बाहर से जाके कलर कराते हो तो बहुत ही ज़्यादा खर्चे होते हैं, उसके साथ साथ ही बाल बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों घर के ये छोटे छोटे नुस्खे होते हैं जो हमारे बालों को बिना किसी नुकसान के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। तो आपको चाय का पत्ती यूज़ करना है। एक बर्तन में एक गिलास पानी लेना है, उसमें दोस्तों आपको चाय का पत्ती ऐड करना है। कम से कम डेढ़ ग्लास, डेढ़ चम्मच से दो चम्मच आपको चाय का पत्ती उसके अंदर डाल देना है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों ये जो चाय का पत्ती है इसको आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ चाय का पत्ती नहीं, इसके साथ एक दो और सामग्री आप ऐड कर सकते हैं जो कि आपके बालों के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। और वह सामग्री होगा आपका चावल। जो भी आप चावल खाते हैं, ख़ास तौर पे जो चावल आप खाते हैं, बासमती चावल भी आप ले सकते हैं, कच्चा चावल जो भी आप, बहुत सारे कच्चे चावल भी आते हैं, बॉयल्ड राइस भी आता है, स्टीम राइस भी आता है। तो सभी राइस जो है फ़ायदेमंद होते हैं। राइस कहा जाता है हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ देता है दोस्तों। अक्सर नॉर्मल ग्रोथ जैसा होता है हमारे बालों का, उससे डबल ट्रिपल गुना स्पीड से बालों की ग्रोथ होती है। बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर, काला, घना और मुलायम होता है दोस्तों। अक्सर पेड़ पौधे में अगर आप चावल को के पानी को डालते हैं तो पेड़ पौधे की भी ग्रोथ अच्छी होती है। उसी प्रकार हमारे बालों के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो यहाँ पे आपको कम से कम दो से तीन चम्मच जो है आपको ये चावल इसको डाल देना है। और दोस्तों चावल डालने के बाद आपको इसको अच्छे से उबालना है। उबालने का टाइमिंग आप 10 से 12 मिनट ले सकते हैं। जैसे कि चावल आपका कुक हो जाए, ऑलमोस्ट कुक हो जाए, 10 से 12 मिनट 15 मिनट का टाइमिंग अब रख सकते हैं। और पानी की क्वांटिटी भी आपकी ऑलमोस्ट आधी हो जाएगी। तो उतनी देर तक आपको अच्छे से उबालना है। एकदम से मैजिकल सीरम के जैसा बन करके आपका ये रेडी हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों उसको छान लेना है। और छानने के बाद इसमें आपको एक दो चीज़ और ऐड करनी है, जैसे कि मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और नींबू नींबू भी हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। नींबू हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करता है, हेयर फॉल्स को रोकता है, डैंड्रफ की समस्या को ख़त्म करता है, इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। और उसके बाद यहाँ पे मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे बादाम वाला ऑयल लिया है, यानी आलमंड ऑयल। यहाँ पे आप कोकोनट ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल ऐड कर सकते हैं, कैस्टर ऑयल ऐड कर सकते हैं। तो जो भी तेल आपके पास अवेलेबल है वो तेल ले लें। अब पहले स्टेप में आपको पहले से अच्छे से शैम्पू कर लेना है, अपने बालों को धो लेना है दोस्तों, साफ़ कर लेना है, क्लीन कर लेना है, ताकि जब आपके बालों की जड़ें क्लीन रहेगी और जो अक्सर जो प्रॉब्लम होती है गंदगी की वजह से हमारे बालों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो आप फिर हमेशा वीक में कम से कम दो बार शैम्पू ज़रूर करें। तो शैम्पू करने के बाद आपको ये जो हमने पानी बनाया हुआ है ना, इसी पानी से आपको अपने बालों को अच्छे से धो लेना है, रिंस कर लेना है दोस्तों, और तुरंत ही नहीं धोना है, फिर नॉर्मल पानी से। धोने के बाद कम से कम अपने बालों पर इसको दस मिनट लगा के रखें और दस मिनट के बाद फिर से आपको जो है इस तरीके से आप इसको बांध के रख सकते हैं। और फिर दस मिनट के बाद इसको अच्छे से जो है नॉर्मल वाटर से वॉश कर ले। अब नॉर्मल वाटर से वॉश क्यों करना है, क्योंकि बहुत बार होता है कि चाय की पत्ती का पानी है, बहुत सारे लोगों को होता है कि कहीं कपड़े पे ना दाग लग जाए, तो इसलिए दस मिनट के बाद इसको वॉश कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ही जल्दी आपको फ़र्क दिखेगा, बाल बहुत ही ज़्यादा सुनहरे, बहुत ही ज़्यादा चमकीले, चमकदार, बिल्कुल पार्लर के जैसे दिखेंगे दोस्तों। बालों की खूबसूरती डबल ट्रिपल गुने स्पीड से बढ़ेगी, बाल आपके बेहद लंबे, काले घने और मुलायम होंगे दोस्तों। ट्राई करके देख देखिए और आपको अगर लगे कि फ़र्क दिख रहा है तो इस वाले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव आप मेरे चैनल पे पा सकते हैं और भी शॉर्ट्स वीडियोस भी मेरे चैनल पे हैं। शॉर्ट्स वीडियोस के ज़्यादा डिमांड है फ्रेंड्स, तो आप शॉर्ट्स वीडियो के लिए मुझे फॉलो कर सकते हैं। सेम वीडियोस के शॉर्ट्स भी आते हैं, आप फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.